हेलो फ्रेंड्स, आज का चैप्टर करते हैं स्टार्ट। आज अपना दिन है दूसरा, डे टू। तो आप शॉर्ट नोट्स बनाते रहिए। शॉर्ट नोट्स को इतना कुछ फैलाइए मत, चार क्लासों का मैटर ना एक पेज पर आ जाएगा, ठीक है। और क्लास है ना पंद्रह मिनट की होगी मैक्सिमम, दो की स्पीड से देखोगे तो साढ़े सात मिनट लगेंगे और दस मिनट है ना आप डेली यहाँ पर मतलब डिवोट कर सकते हो और इससे आपकी Psychology कंटिन्यू चलती रहेगी। और डे टू में आज अपन कुछ विकास के सिद्धांत पढ़ेंगे। और मैं यही बता रहा हूँ कि जो शॉर्ट नोट्स बना रहे हो वो कल बनाए थे ना, वो ए फोर साइज़ के वन फोर्थ स्पेस पर बनाना है, इतना फैला करने लिखना है। ग्रोथ वर्सेस डेवलपमेंट ऐसे टॉपिक लगाकर आपको चौदह कीवर्ड लिखने हैं, जैसे सतत, असतत, निश्चित समय तक चलती है, जीवन पर्यंत चलती है, ऐसे चौदह वर्ड्स ही लिखने थे, थे ठीक है। वो कॉर्नर में आप लिख सकते थे। अब अपन पढ़ते हैं दूसरे दिन दो परिभाषाएं पढ़ेंगे। हर वीडियो से पहले अपन कुछ है ना पावर टिप लेंगे। ये पावर टिप के रूप में जो बार बार पूछी जाती हैं वही परिभाषाएं हो गई, कुछ फैक्ट हो गई, कुछ किताबें हो गई, वो अपन याद करेंगे। आज अभिवृद्धि का टॉपिक खत्म हो जाएगा और ये अपने को केवल एक परिभाषा याद रखनी है। अभिवृद्धि की अभी तक कोई भी परिभाषा पूछी है तो फ्रैंक की परिभाषा पूछी है, वही परिभाषा मैं लेकर आया हूँ। और फ्रैंक क्या कहता है? फ्रैंक कहता है कि अभिवृद्धि कोशीय गुणन है। अभिवृद्धि क्या है? कोशीय गुणन है, सेलुलर मल्टीप्लिकेशन है ग्रोथ। तो ये परिभाषा याद रह जाएगी, इसमें कुछ ट्रिक्स या न्यूमेरिक्स की जरूरत नहीं है, छोटी परिभाषाएं अभिवृद्धि की एकमात्र परिभाषाएं। फिर विकास के लिए एक परिभाषा, आज केवल अपन एक परिभाषा ही पढ़ेंगे और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, चार से पाँच बार आ रखी है, वही क्वेश्चंस मैं लेकर आ रहा हूँ, वो चार से पाँच बार आ रखे हैं सब, ठीक है। तो हरलॉक की परिभाषा याद करनी है। विकास के फलस्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं, नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं। अब इसको कैसे याद रखोगे? हर लॉक, लॉक मतलब क्या होता है? ताला। लॉक मतलब क्या होता है? ताला। और प्रत्येक ताले की क्या होती हैं? अपनी विशेषताएं होती हैं। कोई कोई भी ताला लेकर जाओ उसके पास क्या है? नवीन योग्यताएं, नवीन विशेषताएं। अगर इनके पास नवीन विशेषताएं और योग्यताएं नहीं होती तो प्रत्येक ताला किसी भी चाबी से खुल सकता था, लेकिन प्रत्येक ताला पर्टिकुलर चाबी से ही खुलता है। तो क्या हो गया कि उसमें नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं होती हैं। ऐसे आप न्यूमेरिक्स बना दो, ऑप्शन से आसानी से क्वेश्चन क्लिक हो जाते हैं। आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं और आज के टॉपिक में है विकास के सिद्धांत। पर्टिकुलर ये है विकास के सिद्धांत, ठीक है। विकास के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है। क्योंकि अभिवृद्धि विकास में ही नहीं तो होती है, तो इसलिए इसने लिख दिए अभिवृद्धि और विकास के सिद्धांत। इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो अपना सिद्धांत है वो है विकास की दिशा का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन, ठीक है।
अब विकास की कोई दिशा होती है क्या? ठीक है, होती होगी तब ये नियम बना है। तो कौन सी दिशा होती है? तो उसकी दो दिशाएं होती हैं और ये टर्म्स आपको क्या करना है, याद करना है। वो भी किस में करोगे? इंग्लिश में याद करोगे। किस में याद करनी है? इंग्लिश में याद करनी है। कौन सी टर्म? तो एक तो है सिफेलोकॉडल और एक है प्रॉक्सिमो डिजिटल, प्रॉक्सिमो डिजिटल, ठीक है। ये दो आपको ऐसे भी करके इंग्लिश में याद कर ही लो, तीन चार बार मतलब मगिंग करो, ऐसे ही रटो आप सिफेलोकॉडल, सिफेलोकॉडल, प्रो, प्रॉक्सिमो डिजिटल। क्योंकि आप इस, इसको हिंदी में याद करने बैठोगे तो इसके है ना यहाँ पर तो तीन नाम यहाँ पर दे रखे हैं और कहीं कहीं पर तो पाँच पाँच छः छः नाम दे रखे हैं, जैसे अपादीय, शीर्ष पदोन्मुख, शीर्ष से पाँव, बहुत सारे शब्द आ सकते हैं, तो वो अपने उसमें नहीं पढ़ना है। सिफेलोकॉडल, प्रॉक्सिमो डिजिटल। अब ये दो है क्या? तो अपन पढ़ रहे हैं विकास के सिद्धांत। वापस अपने को इस वीडियो में लेकर आओ। वीडियो में मैं क्या पढ़ा रहा हूँ? विकास के सिद्धांत। पहला सिद्धांत कौन सा पढ़ाया? पहला सिद्धांत पढ़ाया विकास की दिशा होती है। तो दिशा कौन कौन सी होती है? दो दिशाएं होती है, सिफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमो डिजिटल। अब सिफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमो डिजिटल क्या है, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो जब कभी आप है ना, मतलब आपके परिवार में कोई छोटा बच्चा हो, ठीक है, और आप हॉस्पिटल में जाएं या फिर घर में ही उसको नोटिस करो, एक साइकोलॉजिस्ट की तरफ देखो उसको, मतलब उसमें किस प्रकार से विकास हो रहा है, तो आप देखोगे कि जो बच्चा होता है वो है ना, वो छोटे बच्चे के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि उसका जो ये सिर होता है ना, वो पूरे बॉडी का वन फोर्थ होता है, इतना बड़ा सिर होता है, सिर बहुत बड़ा होता है, ठीक है। धड़ है ना मतलब बड़ी होती है सिर से तो, लेकिन अपेक्षाकृत छोटी होती है, मतलब कि अपेक्षाकृत जो अभी है ना रेशियो उससे बहुत कम होती है। तो इसका मतलब कुछ ना कुछ लोचा है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। अब ये गड़बड़ क्या है, इसको और ज़्यादा नोटिस करो तो आप देखोगे कि बच्चा है ना पहले क्या करता है, पहले है ना उसकी आंखों में मूवमेंट होता है। सबसे पहले छोटा बच्चा होता है उसकी आंखों में क्या होगा, मूवमेंट होगा। कहीं पर मूवमेंट नहीं होगा, हाथों में नहीं होगा, पैरों में नहीं होगा, उसके जो आंखें होती है ना वो मूवमेंट करती हैं। फिर कुछ समय बाद बच्चा है ना ऐसे बड़बड़ाना स्टार्ट करता है, ठीक है। कुछ समय बाद बच्चा हाथ हिलाते रहता है, सारे दिन पड़ा पड़ा क्या करता रहता है, ऐसे साइकिल चलाता रहता है, मतलब साइकिल नहीं हाथ हिलाता रहता है। फिर है ना बच्चे के मतलब पैरों में मूवमेंट होता है। कुल मिलाकर अपने ये नोटिस किया कि बच्चे का सिर का विकास पहले होता है और फिर धीरे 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 इसी क्रम में पैरों की तरफ बढ़ता है। इसको और अच्छी तरीके से देखें तो बच्चा है ना मतलब बोलना सीख जाता है पापा मामा, लेकिन वो चलना नहीं सीखता है, चलना सबसे लास्ट में सीखता है। तो कुल मिलाकर है ना ये है कि उसका एक क्रम है और प्रत्येक बच्चे में ये क्रम होता है, चाहे वो फ्रांस का बच्चा हो, चाहे इंग्लैंड का बच्चा हो, चाहे भारत का बच्चा हो, चाहे राजस्थान का, चाहे जोधपुर का, चाहे आपके गांव का, सब में यही क्रम है। तो ठीक है, ये तो हो गया सिफेलोकॉडल। अब ये प्रॉक्सिमो डिजिटल क्या है? प्रॉक्सिमो डिजिटल ये है कि ये बच्चा है ना उसका विकास एक तो सिर से पैर होता है, वो तो सिफेलोकॉडल पढ़ लिया। अब है ना इसका विकास है ना जो केंद्र से परिधि की तरफ होगा। ये कैसे हुआ? तो बच्चा है ना पहले है ना पूरे धड़ के साथ ऐसे मुड़ता है, धड़ के साथ ही मतलब जो वो मतलब अपने वो करवट चेंज करता है ना, तो उसका मूवमेंट है ना वो अंदर की तरफ से होता है। अब फिर वो धीरे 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 ये हाथ की कोहनियों का इस्तेमाल करता है, फिर पूरे पंजे का इस्तेमाल करता है, फिर वो फिंगर का इस्तेमाल करता है। मतलब कि उसके अंगुलियों में जो मूवमेंट होता है, फाइन स्किल हमेशा बच्चा है ना बाद में सीखता है। फाइन स्किल का मतलब होता है अंगुलियों का प्रयोग से जो काम करता है, जैसे लिखना हो गया, जैसे पेंटिंग बनाना हो गया, जैसे कि मतलब कोई चीज़ बुनाई करते हैं ना वो वो हो गया, ठीक है, सिलाई बुनाई कढ़ाई, ये सब काम है ना बच्चा लास्ट में सीखता है, वो फाइन मूवमेंट में आता है जो उसके मतलब अंगुलियों के यूज से होता है, आँखों और अंगुलियों के इस्तेमाल से। इसका मतलब क्या हुआ कि बच्चा है ना पहले उसके धड़ का विकास होता है, फिर वो उसके परिधि की तरफ बढ़ता है। तो ये अपने दो महत्वपूर्ण सिद्धांत पढ़े। सिद्धांत तो एक ही पढ़ा, विकास की दिशा होती है, और दिशा कौन सी होती है, एक तो सिफेलोकॉडल होती है, एक प्रॉक्सिमो डिस्टल होती है। अब अपन बात करते हैं दूसरे सिद्धांत पर। दूसरा सिद्धांत क्या है? वृद्धि व विकास की दर सदैव एक सी नहीं रहती है। ये भी अच्छी बात है कि जैसे जयपुर से जोधपुर जाना है तो आपको है ना अस्सी की स्पीड से ही जाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं, संभव नहीं है। पहले आप स्पीड बढ़ाओगे, फिर धीमे करोगे, फिर स्पीड बढ़ाओगे। तो विकास भी है ना मोटरसाइकिल पर जा रहा था और उसकी भी स्पीड है क्या नहीं थी, एक जैसी नहीं थी। पहले तो उसने शैशवावस्था में बहुत तेज़ गाड़ी चलाई थी, फिर थोड़ा सा बाल्यावस्था में धीरे धीरे चलाई थी, फिर किशोर अवस्था में उसने तेज़ गाड़ी चलाई थी। ऐसा ही कुछ होता है। आप देखोगे कि कुछ बच्चे होते हैं वो मतलब शैशवावस्था में तो बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, फिर बाल्यावस्था आते हैं तो काफ़ी सालों तक उनकी हाइट बढ़ती नहीं है। तो हमें मतलब ऐसे लगता है कि ये मतलब बोना रह जाएगा, ये नाटा रह जाएगा, ये छोटा रह जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही वो किशोर अवस्था में आता है धड़ाम से वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये तो विकास की चालाकी थी। उसने ना पहले तो मतलब तेज़ी से ग्रो किया था शैशवावस्था में, फिर होल्ड कर दिया था थोड़ा सा बाल्यावस्था में, फिर अचानक से वो किशोर अवस्था में वापस तेज़ी से बढ़ता है। तो विकास का भी एक मतलब गति सदैव एक सी नहीं रहती है। फिर विकास का एक सीक्वेंस होता है, क्रम होता है। ये भी अच्छी बात है कि ऐसा सीक्वेंस है कि चाहे अफ्रीका वाले चाहे अमेरिका वाले, मतलब ये दोस्त दोनों देशों में चाहे कितना भी अंतर आ जाए, लेकिन इनका क्रम तो हमेशा एक जैसा ही रहेगा कि बच्चा पहले है ना घुटनों के बल चलना सीखेगा, फिर मतलब वो पैरों के बल चलना सीखेगा। ऐसे नहीं कि अमेरिका बहुत ज़्यादा डेवलप कंट्री है तो वहाँ तो है ना ये मतलब स्टेप खा ही जाएंगे कि घुटनों के बल अपन क्यों चलेंगे, घुटनों के बल तो ये सारे छोटे छोटे देश वाले बच्चे चलेंगे। ऐसा नहीं है। यहाँ पर तो विकास अपने कुछ उसके नियम है भाई, सबको फॉलो करने होंगे। पहले बच्चा घुटनों के बल चलेगा, फिर बच्चा पैरों के बल चलना सीखेगा, पहले बच्चा लिसनिंग करेगा, फिर बच्चा मतलब स्पीकिंग करेगा, फिर रीडिंग करेगा, फिर राइटिंग करेगा। ऐसे नहीं है कि इंग्लैंड वाले कहेंगे हम तो बहुत ज़्यादा विकसित देश हैं तो हमारे बच्चे ये सब नहीं करेंगे, हमारे बच्चे तो डायरेक्ट है ना लिखना सीखेंगे भाई। ऐसा नहीं है। विकास कहेगा मैं तो सबके साथ एक जैसा रहूँगा, मेरे जो सिद्धांत है वो सार्वभौमिक है, यूनिवर्सल है, और इसका क्या है, एक निश्चित क्रम है, पहले सुनो, फिर बोलो, फिर पढ़ो, फिर लिखो, ठीक है। तो ये एक सीक्वेंस हो गया। और सीक्वेंस है ना, ये मतलब गामक विकास था जो मतलब घुटनों के बल फिर पैरों के बल, ये गामक विकास था। ये भाषा का विकास था एल एस आर डब्ल्यू, ये अपन भाषा वाले चैप्टर में भी पढ़ते हैं टीचिंग मेथड में। फिर आता है परस्पर संबंध का सिद्धांत, ये भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि विकास के आपने देखे थे बहुत सारे आयाम होते हैं, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक। अगर है ना मतलब कई बार आपने भिखारी को देखा होगा, मतलब वो शरीर से तो हट्टा कट्टा सब कुछ है, लेकिन उसका मानसिक विकास नहीं है, उसका सामाजिक विकास नहीं है, तो वो इफेक्ट करता है शरीर पर भी इफेक्ट करता है, वो अपने शरीर को संभाल नहीं पाता। क्या मतलब कितनी भी ताकत हो किसी में, अगर उसमें मतलब दिमाग ही ख़राब हो जाए तो फिर मतलब वो शरीर किसी काम का नहीं रहता है। जैसे पागलों को देख लो आप, ठीक है। इसी प्रकार मानसिक शारीरिक विकास नहीं हो और मानसिक विकास बहुत ज़्यादा हो, तो ये वो मतलब कहावत है ना, बल बिनु बुद्धि बापड़ी, मारवाड़ी में कहावत है बल बिनु बुद्धि बापड़ी। ये बहुत सारे मतलब जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने सोच समझ कर बनाई है सारी जो कहावतें बनी हैं। मतलब अगर अपने पास शारीरिक विकास नहीं है तो मानसिक विकास का कुछ भी मतलब नहीं है, ठीक है। वो कितना ही पढ़ ले, बीच में बीमार हो जाएगा तो टॉप कभी नहीं कर पाएगा, उसका इफेक्ट होगा वो वो तो शरीर को भी अपन को साथ में लेकर चलना होगा, ऐसे नहीं पढ़ते जाए पढ़ते जाए और शरीर का अपन ध्यान ही नहीं दें। फिर आता है सामाजिक विकास। समाज में आपके साथ कोई घटना हो जाती है, ठीक है, आपको समाज से बाहर कर देते हैं, या समाज में आपकी मतलब आ, कुछ गड़बड़ हो जाती है। अगर समाज में आपको सम्मान है तो आपका दिमाग भी ठंडा रहेगा, ठीक है। तो ये सब है ना, ये सारी दुकानें हैं और ये दुकानें एक दूसरे से को प्रभावित करती हैं। अगर मानसिक वाला डिफेक्ट होगा तो सबको डिफेक्ट कर देगा, ठीक है। आपने देखा होगा जो मानसिक रूप से अस्वस्थ होते हैं वो नैतिक रूप से भी मतलब अस्वस्थ होते हैं, कहीं पर भी मतलब ऐसे शौच कर देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं, तो उनका है ना ये भी नैतिक विकास नहीं हो पाता है। तो इस प्रकार सभी दुकानें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, ये परस्पर संबंध का सिद्धांत है। और ये क्रो एंड क्रो ने कहा था कि जो मतलब शारीरिक और अब इसमें से भी ये दो दुकानें हैं ना, शारीरिक और मानसिक वाली, बहुत ज़्यादा घनिष्ठ है, बहुत ही ज़्यादा क्या है, घनिष्ठ है। और ये सामाजिक और सांवेगिक वाली दो बहुत ज़्यादा घनिष्ठ है। ये क्रो एंड क्रो कहते हैं। ये ज़्यादा इतना डीप में नहीं जाना है, मैंने तो लिख दिया है क्योंकि सर ने बताया था, तो वैसे आप भी कर लेते हैं इसको। फिर अपन कर बढ़ते हैं आगे, पांचवा सिद्धांत, निरंतर विकास का सिद्धांत। विकास का जो डायग्राम होता है वो सतत होता है। विकास का डायग्राम क्या होता है, वो हमेशा सतत होता है, ऐसे ब्रेक नहीं करता है। जबकि अभिवृद्धि बीच में ब्रेक कर जाती है, क्योंकि विकास तो लाइफ टाइम चलता है, तो उसका वो क्या होगा, विकास निरंतर चलता रहेगा, मरजर तक चलता रहेगा, मतलब गर्भ से लेकर मृत्यु तक। टॉम टू ये कौन सी है, मतलब कब, गर्भ से लेकर कब्र तक, ये हो गया, ठीक है। तो ये भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फिर अपन बढ़ते हैं आगे, एकीकरण का सिद्धांत, ये भी आपको याद करना है। एकीकरण में यही है कि बच्चा है ना, कभी उसको मतलब कि आप छोटे बच्चे के पास अपनी अंगुली देना, वो आपको मतलब पूरे हाथ से उसको पकड़ने की कोशिश करेगा। फिर धीरे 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 बड़ा होगा तो फिर वो अपने ना, जे इसकी ज़रूरत नहीं है भाई, पूरे हाथ से क्यों पकड़ूँ, मैं तो ये अंगुलियों से ही पकड़ सकता हूँ इसको, तो फिर वो अंगुलियों का इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो ये होता है एकीकरण का सिद्धांत। फिर ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इस पर मतलब कई बार क्वेश्चन आते हैं। कल भी अपने पढ़ा था कि विकास है ना लंबवत नहीं होकर वर्तुलाकार है, लंबवत नहीं होकर वर्तुलाकार है, इसका क्या मतलब हुआ कि ये ऐसे नहीं बढ़ता है, ठीक है। ये कैसे बढ़ता है, zoom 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 ऐसे बढ़ता है, ठीक है। तो ये ऐसे क्यों बढ़ता है भाई, ये ऐसे क्या नौबत आ गई, तो ये है ना सुदृढ़ीकरण के लिए बढ़ता है, अपने तरफ नहीं है कि पढ़ते जाएं पढ़ते जाएं, पीछे वाला रिवीजन ही नहीं करें। तो ये है ना, इसने इतना पढ़ा फिर रिवीजन किया, फिर इतना पढ़ा फिर रिवीजन किया, फिर इतना पढ़ा फिर रिवीजन किया, पढ़ा रिवीजन पढ़ा रिवीजन, ऐसे अपने को करना है, ठीक है। जो भी पढ़ा है उसका रिवीजन मस्ट है। तो ये क्या करते हैं, ये किसका रिवीजन करता है, ये करते हैं जो भी सीखा है फिर ये विराम लेगा और उसको सुदृढ़ करेगा कि भाई जो पढ़ा है वो तो पूरा कर लें, आगे चैप्टर पर नहीं बढ़ना है अपने को, ये चीज़ें अपने को फिक्स करना है। आज अपने है ना ये पकड़ना सीख लिया है तो फिर अपन चलना है ना, दो तीन साल बाद में सीखेंगे, ये पकड़ना सीखा है ना, इसको पकड़ पकड़ के पकड़ पकड़ के ऐसे मतलब इसको फिक्स कर दो, इस हैबिट बना दो, फिर वो आगे बढ़ेगा। तो ये सुदृढ़ीकरण के लिए विराम लेता है। तो विकास की लंबवत नहीं होकर क्या कैसा होता है, मतलब स्पाइरल होता है, not linear. फिर दो फॉर्मूले आपको याद रखना है, ये गणित तो पीछा नहीं छोड़ रही अपना, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले आ गए अपने, फॉर्मूले आ गए, एक तो है एच गुणा ई, एच गुणा ई का फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब सबसे फेवरेट, सबसे फेवरेट क्वेश्चन कोई बनता है तो एच गुणा ई पर बनाते हैं। एच गुणा ई क्या है कि विकास बराबर, विकास बराबर लो ये गणित, विकास बराबर एच इंटू ई, एच का मतलब हेरिडिटी और ई का मतलब इन्वायरमेंट। तो मतलब कि बच्चे का विकास है ना हेरिडिटी और एनवायरनमेंट दोनों से होगा। हेरिडिटी कैसे कि मतलब कि जिसके पिताजी इंटेलिजेंट है उसका बच्चा भी इंटेलिजेंट होगा, अच्छी बात है, देखते भी हैं। और जिसके पिताजी लंबे हैं उसके बच्चे लंबे होंगे, हाँ ये भी देखते हैं। तो हेरिडिटी से विकास डिफेक्ट होता है, और किससे होता है? और एनवायरनमेंट से भी होता है। आपके पिताजी कितने ही स्मार्ट हैं, आप है ना आपको जंगलों में लेकर ले जाकर छोड़ दिया मोगली की तरह, तो फिर वहाँ पर आप है ना कुछ भी ज़्यादा मतलब नहीं होगा। अब इसको लॉजिकल देखो तो आपको ऐसे कोई छोटी मोटी स्कूल में डाल दें या फिर आपको आईआईटी के लिए कोटा भेज दें तो ठीक है, उससे इफेक्ट पड़ता है, एनवायरनमेंट से इफेक्ट पड़ेगा कि आप क्या कर पाओगे। मतलब कि हेरिडिटी तय करती है कि आप कहाँ जा सकते हो, वो निर्धारित करती है कि आप है ना इतने नंबर ला सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको एनवायरनमेंट भी देना पड़ेगा। ऐसे नहीं है कि आप घर बैठे बैठे लेके आ जाओगे। तो ये इसके बीच में ये गुणे का साइन क्यों लगाया, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर प्लस भी तो लगा सकते थे, प्लस नहीं लगा सकते थे, क्योंकि प्लस लगाने का मतलब है कि अगर प्लस का मतलब ये होता है कि अगर एक चीज़ को ज़ीरो कर दें, ठीक है, अगर एनवायरनमेंट को ज़ीरो कर दें तो प्लस होता अगर इनके बीच में, इसको वापस इसको गौर से देखते हैं, अगर एच प्लस ई होता, ठीक है, अगर इसको ज़ीरो कर देते, एनवायरनमेंट उसको देते ही नहीं, तो भी उसका विकास तो होता है, क्योंकि 500, अगर ये 500 इसका भाग है और इसमें अगर अपन ज़ीरो जोड़ रहे हैं तो ओवरऑल विकास हो रहा है 500। लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि मतलब एक अपन आगे बढ़ कर है ना, एन सी ई आर टी का एक सिद्धांत है कि विकास को वातावरण की ज़रूरत होती है, विकास निर्वात में नहीं हो सकता है, कुछ ना कुछ इसको इन्वायरमेंट देना ही पड़ेगा। तभी कभी आपने देखा है कि कोई बीज है और वो पड़े पड़े ही मतलब उग गया है, उसको आपने मिट्टी में डाला ही नहीं, वो उग गया, बिना एनवायरनमेंट कभी उगता है? नहीं उगता है। उसके लिए नमी चाहिए, खाद चाहिए, मिट्टी चाहिए, सब हटा दो और उसको पैक कर दो एयर टाइट कंटेनर में, फिर वो मतलब उसको उसमें अनुवांशिकता बहुत ज़्यादा संभावना है कि वो बड़ा होकर फल फूल दे, लेकिन एनवायरनमेंट आप दे ही नहीं रहे हो तो वो उसका ओवरऑल इम्पैक्ट क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो यहाँ पर है ना अपन इसके बीच में क्या लगाएंगे साइन, कौन सा गुणा वाला साइन लगाएंगे, ताकि अगर हेरिडिटी ज़ीरो हो तो भी ओवरऑल डेवलपमेंट क्या हो जाए ज़ीरो, या फिर एनवायरनमेंट ज़ीरो हो तो भी ओवरऑल हो जाए ज़ीरो। तो एक फॉर्मूला तो ये पढ़ा, एक फॉर्मूला आपको और पढ़ना है और वो इसका जैसा ही है कि विकास बराबर एच गुणा ई। एक फॉर्मूला और कौन सा पढ़े, एक फॉर्मूला ये पढ़े कि विकास डेवलपमेंट बराबर ये होता है लर्निंग गुणा मैच्योरिटी, मैच्योरिटी यानी कि परिपक्वता और अधिगम, ये दोनों का बीच में गुणा होता है। तो एक तो एल गुणा एम और एच गुणा ई, ये दोनों सिद्धांत भी हैं और फॉर्मूले के टर्म में ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। विकास क्या होता है, आ, मतलब विकास ये होता है कि भाई अनुवांशिकी गुणा वातावरण, वहाँ पर प्लस दे देगा, वहाँ पर कुछ अलग टर्म्स दे देगा, लेकिन अपने को फॉर्मूला याद होगा तो अपन वहाँ पर क्वेश्चन कर पाएंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट पढ़ते हैं।
सॉरी दोस्तों, ये थोड़ा सा इसमें डिफेक्ट आ गया, अब कंटिन्यू करते हैं इसको, ठीक है। हाँ, तो अब पढ़ते हैं समान प्रतिमान का सिद्धांत। समान प्रतिमान का सिद्धांत क्या है कि इस सिद्धांत के अनुसार सभी प्राणियों का विकास समान रूप से होता है। मतलब कि प्रतिमान उनका सेम होगा, जो पैटर्न है, पैटर्न क्या होगा कि भाई पहले उसके सब सब जितने भी विकास है उनके सबके पैटर्न है। जैसे भाषिक विकास है तो बच्चा मतलब कि पहले मतलब बोलना सीखा है, वो क्रम है, वही पैटर्न है, ठीक है। तो सबका एक पैटर्न होता है, ये भी हो गया। और अब लास्ट स्लाइड है आपने, ये पढ़ लेते हैं कि विकास सामान्य से विशिष्ट होता है। ये भी दोस्तों फेवरेट क्वेश्चन है। ये मतलब सामान्य से विशिष्ट कैसे हुआ कि है ना, बच्चा सबको पहले है ना जो भी पक्षी दिखेगा उसको क्या कहेगा, चिड़िया, ठीक है, ये चिड़िया है। कौवे को भी चिड़िया बोल दिया, मतलब तोते को भी चिड़िया बोल दिया। फिर धीरे धीरे पता चलेगा यार ये तो तोता है, ये कौवा है, ये कमेड़ी है, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब पहले तो वो सामान्य सब चीज़ को एक जैसे लेता है, पापा पापा सबको पापा पापा बोल रहा है, फिर पर्टिकुलर अपने पापा को ही बोलेगा। तो ये सामान्य से विशिष्ट सिद्धांत है। और इसमें ये भी होता है कि बच्चा है ना, इसको मतलब फाइन आर्ट से भी देख सकते हैं। वो पहले है ना सामान्य रूप से बच्चा किसी किताब को पकड़ता है पूरी मुट्ठी से, फिर वो अपने अंगुली से पकड़ता है स्पेसिफिक। तो जनरल टू स्पेसिफिक ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। अब अपन नेक्स्ट सिद्धांत की बात करते हैं। प्रारंभिक वर्षों में विकास तेज होता है, ये तो पढ़ लिया आपने शेष अवस्था में। और ये ज़्यादा है संचय और पुनरावृत्ति का सिद्धांत। बच्चा है ना जो भी सीखता है उसको संचय करता है, कलेक्टिव करता है। अब अपन ने देखा होगा कि अपन बचपन में इतने खेल खेलते थे, इतने खेल खेलते थे, गुड्डा गुड़ियाओं के, ये मतलब ये बारिश होती थी तो मतलब घर बनाते थे। क्या वो अभी हमारे साथ हैं? वो सब जो सीखा वो अपने साथ है? हाँ बिल्कुल साथ हैं। जब है ना आप बूढ़े हो जाओगे तब है ना आपकी हरकतें वैसी हो जाएगी जैसे बच्चों की होती है। तो वो है ना कहते हैं ना कि जो बुढ़ापा होता है वो तब वापस एक बार बचपना आता है। तो कुल मिलाकर है ना उसी प्रकार है जैसे एक शेष अवस्था में मतलब सौ प्रेम होता है, नार्सिसिज्म, वो वापस किशोर अवस्था में देखने को मिलता है। तो ऐसे कुछ मिलाकर बच्चा है ना जो भी सीखता है वो कलेक्ट कर लेता है, वो कभी ज़िंदगी भर नहीं भूलता है। अपनी तरह नहीं है, विकास की तरह बनो, जो भी सीखा है वो संचय कर लेगा, कलेक्टिव कर लेगा, आगे चलेगा तो भूलेगा नहीं उसको, और कभी ना कभी उसकी पुनरावृत्ति ज़रूर होगी। तो ये हो गए संचय और पुनरावृत्ति का सिद्धांत। फिर विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है, हाँ की जा सकती है। कहते हैं ना कि पूत के पा मतलब जो पूत का पग पालना में ही दिखे, ये मतलब कहने का मतलब है जो छोटी अवस्था में बच्चा लग रहा है कि वो अच्छे से मतलब मैथ्स वगैरह समझ सकते हैं तो अपन कहते हैं वो तो बड़ा होकर इंजीनियर बनेगा, ठीक है। या फिर वो ऐसे खेल खेलता है कंस्ट्रक्शन के कुछ बनाता रहता है बिगाड़ता रहता है, तो भी अपन कहते हैं ये तो बड़ा होकर कारीगर बनेगा, ठीक है।
तो विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है, पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। ये अधिगम गुणा परिपक्वता वाला पढ़ लिया। फिर विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है, ठीक है। ये मेरिडिथ नामक एक मतलब शिक्षा शास्त्री थे, उन्होंने ये अध्ययन किया था और संस्कृति से प्रभावित होता है। जैसे मुस्लिम कल्चर है तो बच्चे का विकास भी उसके अकॉर्डिंग होगा, हिंदू कल्चर है तो उसके हिसाब से होगा। अपन ऐसे भी देख लो ना, पर्टिकुलर जो कास्ट कास्ट वगैरह है उससे भी इफेक्ट पड़ता है, जो क्षेत्र है उसका भी इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। उसकी भाषा पर, बोली पर, उसके हाव भाव पर, चलने पर, उठने पर, बैठने पर। तो विकास का प्रभाव है ना सांस्कृतिक परिवर्तनों से भी पड़ता है। और एक एन सी ई आर टी में लिखा है कि ऐतिहासिक दशाओं से भी पड़ता है। जैसे अभी वहाँ पर रूस ने कहाँ पर अटैक किया था, उस देश का अब काफ़ी है ना जो बच्चे का अब जन्म होगा तो उनका विकास बहुत ज़्यादा मतलब होगा, मतलब उस पर डिफेक्ट पड़ेगा। ऐतिहासिक दशा जैसे कोरोना के टाइम जो बच्चों का मतलब स्कूलिंग थी उस पर डिफेक्ट पड़ा था, तो इस प्रकार से ऐतिहासिक दशाओं पर भी प्रभाव पड़ता है। फिर ये भी इम्पोर्टेंट है कि विकास की आरंभिक बुनियाद महत्वपूर्ण है, नींव मजबूत होनी चाहिए। बच्चे के मतलब शुरुआत में अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है, कुछ मतलब उसके साथ घटित हो जाता है, तो फिर उसका पूरा का पूरा जीवन का जो भी है वो पूरा विकास डिफेक्ट हो जाएगा। मतलब बच्चे का जो शेष अवस्था बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और इसलिए मतलब कई बार ये टर्म आती है कि पूर्ववर्ती विकास महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। पूर्ववर्ती विकास हमेशा महत्वपूर्ण होता है, ये भी कई बार टर्म आ चुकी है। तो ये आरबीसी का है, ठीक है। पूर्ववर्ती विकास क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो आज अपने पूरा पढ़ लिया, काफ़ी टाइम हो गया और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी था, तो इसको लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। I hope आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा। धन्यवाद।